Hello friends, welcome to our channel. Please subscribe our channel, like this video and share with your friends. इस वीडियो में हम qualitative and quantitative research के बीच का डिफरेंस समझेंगे, यानी कि गुणात्मक और मात्रात्मक अनुसंधान का जो अंतर रहता है बीच में वो समझेंगे। ये इसका सेकंड पार्ट है। इससे पहले वाले वीडियो में भी हमने यही चीज़ें क्लियर की थी जो कि काफ़ी सारे टॉपिक्स पर थी। इस वीडियो में हम उसके आगे के टॉपिक्स को कवर करेंगे और ये हमारा लाइव सेशन है। आप हमसे चाहें तो कमेंट करके क्वेश्चंस भी पूछ सकते हैं और अगर लाइव आप नहीं देख रहे हैं तो बाद में भी ये वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट करके बता, बता सकते हैं और साथ ही साथ अगर आपके कोई डाउट है तो आप वो भी हमसे क्लियर कर सकते हैं। आज के इस लेक्चर को शुरू करने से पहले हमारा आपसे रिक्वेस्ट यही है कि आप इस वीडियो को लाइक कीजिए एंड ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए। जो एक मकसद है हमारे इस चैनल को शुरू करने का और इतना अच्छा कंटेंट आप तक प्रोवाइड करवाने का, वो यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट का जेआरएफ नेट क्लियर हो, जिससे कि वो अच्छे जॉब में जा पाए। क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट ऐसे हैं कि उन्हें अच्छा कंटेंट नहीं मिल पाता, इस वजह से वो अपनी पढ़ाई नहीं कर पाते और हम फ्री ऑफ कॉस्ट आपको कंटेंट इसीलिए प्रोवाइड करवा रहे हैं जिससे कि आपका भी बेनिफिट हो और आपके फ्रेंड्स का भी बेनिफिट हो। तो आप जब तक शेयर नहीं करेंगे, वीडियोस को लाइक नहीं करेंगे, तब तक हमारी जो मेहनत है इतनी सारी करने का, उसका कोई फ़ायदा नहीं है। तो प्लीज़ फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है कि अपने दोस्तों का भला सोचिए और उनको भी ये कंटेंट को शेयर कीजिए। तो चलिए आज का लेक्चर शुरू करते हैं। जो हमने लास्ट टॉपिक छोड़ा था, बेसिस, जिस बेसिस पे हम qualitative and quantitative research को डिफरेंस बता रहे थे आपको पिछले वीडियो में, वो था रिजल्ट्स। तो उसी से शुरुआत करते हैं। रिजल्ट्स में क्या डिफरेंस रहता है? अगर Qualitative यानी कि गुणात्मक रिसर्च की बात की जाए, can be valid and reliable and dependent on the skills and expertise of the researcher. तो जो रिजल्ट आएंगे Qualitative Research में वो वैलिड और रिलायबल हो सकते हैं, मतलब कैन बी कह रहे हैं, बट जो मेन चीज़ है वो किस पर डिपेंड करती है? एक्सपर्टाइज और स्किल्स ऑफ द रिसर्चर। अगर रिसर्चर एक्सपर्ट है, उसमें वो स्किल्स हैं कि वो ऑब्जर्व करके डेटा की बारी तक तक पहुंच के सही हमको रिजल्ट निकाल के दे पा रहा है, तभी वो वैलिड और रिलायबल होंगे। अदरवाइज Qualitative Research में चांसेस कम होंगे वैलिडिटी एंड रिलायबिलिटी के। वहीं अगर Quantitative Research की बात की जाए तो उसमें हमारे भी रिजल्ट वैलिड और रिलायबल होने के चांसेस काफ़ी रहते हैं, बट वो किस पर डिपेंड करती है? डिपेंडेंसी ऑफ रिजल्ट्स अगर उसकी बात देखें, वो measurable devices and statistical tool जो यूज़ किए हैं उस रिसर्च को, उसके डेटा को एनालाइज करने में, उसमें डिपेंड करते हैं। जबकि Qualitative Research में जो मेन वैलिडिटी और रिलायबिलिटी होती है वो रिसर्चर की एक्सपर्टाइज पे निर्भर करती है, जबकि Quantitative Research में हमारी जो जो भी डिपेंडेंसी है वैलिडिटी एंड रिलायबिलिटी के लिए वो हो जाती है स्टैटिस्टिकल टूल और मेजरेबल डिवाइसेस पे।
सब्जेक्टिविटी और ऑब्जेक्टिविटी की बात देखें तो Qualitative Research में सब्जेक्टिविटी होती है, काफ़ी सारी बाइसनेस भी आ सकती है रिसर्चर के पॉइंट ऑफ व्यू की। Researcher point of view is highly involve in the data, क्योंकि जो भी ऑब्जर्वेशन किया जा रहा है वो केवल रिसर्चर के पॉइंट ऑफ व्यू से किया जा रहा है, इसलिए ये रिसर्चर बाइस्ड भी हो सकता है, इसलिए स्टडी में सब्जेक्टिविटी रहती है। जबकि Quantitative Research में ऑब्जेक्टिविटी प्रेजेंट रहती है, वहाँ बाइसनेस के चांसेस बहुत कम होते हैं। Researcher point of view is separated from the data, और जो रिसर्चर का पॉइंट ऑफ व्यू है वो डेटा से सेपरेट रहता है। नेक्स्ट है more interactive and creative process. अगर प्रोसेस की बात देखी जाए तो गुणात्मक या Qualitative Research बहुत इंटरेक्टिव होती है, क्योंकि काफ़ी इंटरव्यूज लेने पड़ते हैं स्टूडेंट से, वो जो हमारे सब्जेक्ट होते हैं उनसे। एंड क्रिएटिव प्रोसेस है क्योंकि सब जो रिसर्चर है उसकी क्रिएटिविटी यहाँ पर बहुत अच्छे से यूज हो जाती है। Quantitative Research लेस इंटरेक्टिव है क्योंकि फ्रंट में आके जो भी सब्जेक्ट है उनसे कम ही हम इंटरेक्शन कर पाते हैं, सारा काम हमारे क्वेश्चनियर्स के थ्रू या सर्वे मेथड्स के थ्रू होता है। एंड ये क्रिएटिव प्रोसेस भी है। अप्रोच देखा जाए तो Qualitative Research is a holistic approach. Holistic approach क्यों है? क्योंकि researcher works on all aspect of different variable. अगर हम किसी एथनिक ग्रुप की बात कर रहे हैं या किसी भी एक ग्रुप का जो है एटीट्यूड्स, उनके बिलीफ्स, उनको देखना चाह रहे हैं, तो एक रिसर्चर उस पर्टिकुलर ग्रुप की सारी चीज़ों पर फोकस करके होलिस्टिकली देखेगा उनके बिलीफ्स और उनके पॉइंट ऑफ व्यूज़ को। बट अगर Quantitative Research की बात की जाए तो वहाँ पर हम कुछ वेरिएबल्स पर फोकस्ड होके उन्हीं के रिगार्डिंग डेटा कलेक्ट करते हैं एंड अपने जो भी इन्फ्रेंसेस हैं उनको ड्रॉ करते हैं। तो इसलिए ये पर्टिकुलर इन अप्रोच रहती है, जबकि Qualitative Research होती है वो होलिस्टिक होती है एंड क्वांटिटेटिव पर्टिकुलर रहती है। Process is inductive. Qualitative research में इंडक्टिव प्रोसेस यूज होता है, जबकि क्वांटिटेटिव में हम इंडक्टिव से डिडक्शन की ओर चलते हैं। मतलब इंडक्टिव और डिडक्टिव का भी वीडियो हमने आपको पहले दिया था, जिसका लिंक आपको यहाँ से मिल जाएगा, अदरवाइज आप डिस्क्रिप्शन में से भी जाके उसको देख सकते हैं। अब ये इंडक्टिव एंड डिडक्टिव प्रोसेस कैसे है ये समझिए। Qualitative Research में इंडक्टिव क्यों होता है? क्योंकि हम केवल हाइपोथेसिस बना के छोड़ देते हैं, मतलब या फिर जनरलाइजेशन भी वैसा वाला करते हैं कि इस पर्टिकुलर ग्रुप में ऐसे बिलीफ्स पाए जाते हैं, ठीक। जबकि Quantitative Research में हम हाइपोथेसिस तो बना देते हैं इंडक्टिव प्रोसेस के थ्रू, उन हाइपोथेसिस को फर्दर टेस्ट भी कर लेते हैं डिडक्टिव मेथड के थ्रू, एंड अपनी जो थ्योरी हमने बनाई थी इंडक्टिव मेथड में उसको फिर स्टेबलाइज कर लेते हैं कि हाँ जो हमने हाइपोथेसिस के थ्रू सोचा था किया था वो ट्रू है। सैम्पलिंग को देखा जाए, सैम्पलिंग टेक्निक कौन सी यूज होती है, तो Qualitative Research में नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग यूज होती है एंड Quantitative Research में प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग यूज होती है। सैम्पलिंग की भी हमने प्रॉपर वीडियोस पहले बनाई हैं, जिनका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में से मिल जाएगा।
देखिए, नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग को हम यहाँ पर इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि Qualitative Research में हमारा फोकस एक पर्टिकुलर स्पेसिफिक एरिया पर होता है, तो इसलिए हम वहाँ पर पर्पसिव सैम्पलिंग को यूज़ कर सकते हैं या कोई और भी सैम्पलिंग यूज़ कर सकते हैं। बट Quantitative Research में हम नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग भी यूज़ कर सकते हैं, बट मोस्टली हम एक लार्ज पॉपुलेशन पे कर रहे होते हैं, तो हम जो मेन पर्पस या जनरलाइजेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग को यूज़ करते हैं। डेटा कैसा रहता है Qualitative Research में? वर्बल डेटा रहता है हमारे पास, जबकि Quantitative Research में मेजरेबल डेटा रहता है। वर्बल से यानी कि टेक्स्ट, इमेजेस, ऐसी चीज़ें रहती हैं हमारे पास, और क्वांटि-, Quantitative Research में हमारे पास जो है नंबर्स, वैल्यूज ये रहती हैं जो कि मेजरेबल होती हैं। Next is validity and reliability. देखिए, अभी हमने रिजल्ट्स की बात करी थी कि Qualitative Research में वैलिडिटी एंड रिलायबिलिटी रिजल्ट्स में होती है, लेस होती है, बट क्वांटिटेटिव रिजल्ट में वैलिडिटी एंड रिलायबिलिटी अगर रिजल्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो ज़्यादा होती है। सिमिलर यहाँ पर है the problem of adequate validity और reliability is a major criticism. ये इसका एक डिसएडवांटेज भी है कि Qualitative Research में हमारे पास वैलिडिटी एंड रिलायबिलिटी की संभावना कम रहती है। जैसा कि अभी हमने आपको बताया था कि Qualitative Research में वैलिडिटी एंड रिलायबिलिटी सारी की सारी रिसर्चर के पॉइंट ऑफ व्यू पर डिपेंड करती है, जबकि क्वांटिटेटिव में जो हम स्टैटिस्टिकल टेक्निक यूज़ कर रहे हैं, जो टूल्स यूज़ किए हैं, उस पर डिपेंड करती है। तो वैसा ही वैलिडिटी एंड रिलायबिलिटी यहाँ पर रिजल्ट में हम इजीली आइडेंटिफाई कर लेते हैं और रहती है प्रेजेंट। नॉलेज रिक्वायर, अगर रिसर्चर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो क्या नॉलेज रिक्वायर रहती है? Qualitative Research में no need to know statistical analysis, researcher को कोई भी सांख्यिकी पद्धतियों और एनालिसिस की जानने की आवश्यकता नहीं होती, but analysis of qualitative data is still difficult and expert knowledge of an area is necessary to try to interpret qualitative data and great care must be taken. यहाँ पर देखिए, जो Qualitative Research है वहाँ पर हम कह रहे हैं कि स्टैटिस्टिकल एनालिसिस को जानने की आवश्यकता रिसर्चर को नहीं पड़ती, पर उसके बावजूद क्वालिटेटिव डेटा इतना डिफिकल्ट होता है कि उसको एनालाइज करने के लिए एक्सपर्ट नॉलेज की आवश्यकता होती है और रिसर्चर को उस एरिया में एक्सपर्ट होना चाहिए, तभी जाके वो अपने डेटा को इंटरप्रिटेट कर पाएगा। और ध्यान उसे हर एक पॉइंट की बिल्कुल अच्छे से ध्यान परख करके अपना डेटा इंटरप्रिटेट करना चाहिए। जबकि Quantitative Research में अगर उसे कम नॉलेज भी है, poor knowledge of the application of statistical analysis may negatively affect analysis and subsequent interpretation. देखा हमने जैसे अभी कि Qualitative Research में हमें स्टैटिस्टिकल एनालिसिस की कोई जानकारी की ज़रूरत नहीं है, बट Quantitative Research में रिसर्चर को अगर बेकार नॉलेज है या नॉलेज ही नहीं है स्टैटिस्टिकल एनालिसिस की, तो उसे वो बहुत प्रॉब्लमेटिक हो जाएगा और उसका इंटरप्रिटेशंस, उसके जो भी रिजल्ट्स आ रहे हैं वो सब एक्स आना चाहिए वाई आएगा, मतलब कुछ का कुछ आना चाहिए और कुछ रिजल्ट्स उसके निकल के आएंगे जो कि उसके इंटरप्रिटेशन को भी प्रभावित करेंगे, सो उसके रिजल्ट्स को प्रभावित करेंगे। अगर स्टडी टाइप देखा जाए तो Qualitative Research में रिसर्चर इन डेप्थ स्टडी करते हैं ऑफ अ पर्टिकुलर फिनोमिना, जबकि Quantitative Research में variability of data quantity require, मतलब Quantitative Research में रिसर्चर के पास बहुत ज़्यादा ज़्यादा वेराइटी वाला डेटा होता है, वेरिएबिलिटी होती है डेटा में। मतलब जैसे हमने एक लार्ज सैंपल से डेटा कलेक्ट किया है तो हमारे पास सबके पॉइंट ऑफ व्यू होंगे अलग अलग एक पर्टिकुलर क्वेश्चन पर, ठीक है। वैसे ही Qualitative Research में हम एक स्पेसिफिक ग्रुप से डेटा कलेक्ट कर रहे हैं तो एक स्पेसिफिक ग्रुप की पूरी की पूरी सारी जो भी उनके एक्सपीरियंसेस हैं वो हमारे पास होंगे उस पर्टिकुलर फिनोमेना में। I hope आपको चीज़ समझ आई होगी। मतलब यहाँ हम किसी एक के बारे में ही इन डेप्थ स्टडी करने की कोशिश कर रहे हैं। इसको इजी तरीके से ऐसे समझ सकते हैं कि अगर किसी सेम टॉपिक पे हम Qualitative Research कर रहे हैं और सेम टॉपिक पे ही Quantitative Research कर रहे हैं, जैसे हमारा टॉपिक है कि किसी जो भी यूजर्स हैं उनको क्या प्रॉब्लम आ रही है रिगार्डिंग इंटरनेट ऑनलाइन लर्निंग, ठीक है। तो Qualitative Research में हम क्या करेंगे, एक ग्रुप ऑफ पीपल ले लिया, मतलब 10 15 20 लोग ले लिए, उन्हीं से पूरी जानकारी ले ली कि हाँ आपको क्या क्या परेशानी आ रही है। उन 10 15 20 लोगों की सारी जानकारी हमारे पास है कि उन्हें क्या क्या प्रॉब्लम्स आ रही होंगी during online learning. But Quantitative Research में हम क्या करेंगे, एक स्केल बना लेंगे, कोई टूल बना लेंगे और उसको हज़ार लोगों को दे दिया, 2000 लोगों को दे दिया या 100-200 लोगों को दे दिया, उनसे उस टूल पर डेटा ले लिया, बस ये करेंगे। तो इसलिए नंबर ज़्यादा होता है पर उनकी इन डेप्थ स्टडी नहीं करेंगे हम, हमारे ही क्वेश्चन का आंसर उनसे लेंगे। जबकि Qualitative Research में हम नए नए क्वेश्चन भी या नए नए जो प्रॉब्लम्स है वो भी स्टूडेंट से या जो भी सब्जेक्ट है उनसे ले सकते हैं। सॉफ्टवेयर यूज़ हम कौन सा करते हैं Qualitative and Quantitative में, देखिए यहाँ पर लेस सॉफ्टवेयर आर अवेलेबल है Qualitative Research में, जिनको बहुत हाई एक्सपर्टाइज की ज़रूरत होती है अगर आप यूज़ करेंगे तो, और वो भी इतने इजी टू आंसर नहीं रहते हैं, उसमें भी रिसर्चर को सारी नॉलेज होनी चाहिए तभी जाके वो आगे काम कर पाएगा। बट Quantitative Research का देखा जाए तो rapid analysis can be done through softwares, और बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स अवेलेबल हैं और उन सॉफ्टवेयर से बस आप डेटा फीड करें और वो आपको क्लिक करते ही आंसर प्रोवाइड कर देते हैं। आपका काम रहता है इंटरप्रिटेशन का ओनली। रेप्लिकेशन देखा जाए तो Qualitative Research में रेप्लिकेशन डिफिकल्ट है, जबकि Quantitative Research में replication can be done by others, बहुत और दूसरे लोगों के द्वारा भी रेप्लिकेशन किया जा सकता है। रेप्लिकेशन का मतलब वही है कि दोबारा रिजल्ट सेम आ रहे हैं या नहीं वो देखा जा सकता है।
इकोनॉमिक है या नहीं? Qualitative research are less economic in nature, they require more time and cost. इनको बहुत ज़्यादा समय और कॉस्ट की आवश्यकता होती है, इसलिए ये मितव्ययी नहीं है, जबकि Quantitative Research मितव्ययी होती है और इनमें ज़्यादा समय नहीं लगता और ना ही इतनी ज़्यादा कॉस्ट लगती। But as compare to large sample हम कह सकते हैं कि हाँ थोड़ा समय एंड कॉस्ट लगती है, बट अगर जैसे यहाँ पर छोटे सैंपल पे हमें बहुत सारा समय एंड बहुत सारा पैसा खर्च करना पड़ता है, ऐसा Quantitative Research में नहीं होता है। Next is researcher contribution. अब रिसर्चर का क्या कंट्रीब्यूशन रहता है उसके बेसिस पे डिफरेंस देखते हैं। Qualitative Research में without the active participation of the researcher no data can be collected. Qualitative research में रिसर्चर को ही डेटा कलेक्ट करने जाना पड़ता है, ऑब्जर्वेशंस लेने जाने पड़ते हैं, तभी जाके डेटा कलेक्ट हो पाता है, इसलिए उनका एक्टिव पार्टिसिपेशन ज़रूरी है। बट जबकि Quantitative Research में no specific role of researcher in the data collection. Data collection में रिसर्चर का कोई इतना खास रोल नहीं होता। रिसर्चर अपने घर पे बैठे भी किसी के थ्रू उस डेटा को कलेक्ट करवा सकता है। रिसर्चर का पॉइंट ऑफ व्यू, रिसर्चर के बिलीफ्स डेटा कलेक्शन में हेल्प नहीं करते। इन्वॉल्वमेंट इन द फील्ड, अगर फील्ड में इन्वॉल्वमेंट देखा जाए, because of the closer research involvement the researcher gains an insider's view of the field. अब देखिए क्यों, क्योंकि रिसर्चर ज़्यादा ही डेटा कलेक्शन के लिए फील्ड में विजिट्स कर रहा है, लोगों के साथ इंटरेक्शन कर रहा है, इसलिए उसकी एक अच्छी खासी समझ बन जाती है इन्वॉल्वमेंट के कारण। This allow the researcher to find issues that are often missed such as subtleties and complexities by the scientific more positivist inquiries. देखिए इसमें क्या होता है, क्योंकि रिसर्चर का इन्वॉल्वमेंट ज़्यादा है इसलिए रिसर्चर क्या कर पाता है, जो भी ऐसे फैक्ट्स या जो भी ऐसी चीज़ें छूट जाती है, मिस रह जाती हैं या बहुत माइन्यूट माइन्यूट चीज़ें, उनको भी रिसर्चर ढूंढ पाता है, या कोई कॉम्प्लेक्सिटीज़ है किसी पर्टिकुलर सोशल ग्रुप में तो उसको भी वो देख पाता है अपने पॉइंट ऑफ व्यू के कारण और ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट होने के कारण। जबकि Quantitative Research में because of less researcher involvement directly with the subjects, the researcher not able to gain an insider's view of the field. क्योंकि रिसर्चर का इन्वॉल्वमेंट नहीं है डायरेक्ट सब्जेक्ट से, सब्जेक्ट यहाँ पे हमारी पॉपुलेशन या जो भी जिस भी चीज़ पे हम रिसर्च कर रहे हैं वो हो गए, उनसे ज़्यादा इंटरेक्शन नहीं है, इसलिए उसको इंसाइडर्स जो इंसाइडर व्यू है, मतलब जो अंदर की बात जैसे बोल रहे हैं वो चीज़ पता नहीं लग पाती कि एक्चुअल क्या फैक्ट्स हैं, क्या चीज़ें हैं वहाँ पर, क्या चल रहा है, वो चीज़ें Quantitative Research में नहीं पता चल पाती, जबकि Qualitative Research में ये सारी चीज़ें रिसर्चर को पता चल जाती हैं। रोल क्या है? It plays the important role of suggesting possible relationship Causes, effects and dynamic process. जो Qualitative Research का रोल है वो है पॉसिबल रिलेशनशिप्स को सजेस्ट करना, कॉज इफेक्ट रिलेशनशिप को बताना या डायनेमिक प्रोसेस को डेवलप करना। जबकि Quantitative Research का रोल वही है to test, verify relationship, causes and effects. Relationship या कॉज एंड इफेक्ट के रिलेशनशिप को वेरीफाई करना या टेस्ट करना, यही Quantitative Research का रोल है। Next is clarity. Qualitative research क्या करती है? It allows for ambiguities, contradictions in the data which are a reflection of social reality. Qualitative research में हमारे पास एम्बिग्यूटी और कॉन्ट्राडिक्शंस की संभावना रहती है। कॉन्ट्राडिक्शंस यानी कि मतभेद, जैसे दो तीन रिसर्चर अगर सेम एरिया में रिसर्च कर रहे हैं तो उनके मतभेद अलग, मतलब उनके जो आइडियाज़ हैं वो अलग-अलग हो सकते हैं, उनमें मतभेद हो सकता है। जबकि और ये मतभेद जो आ रहे हैं, एम्बिग्यूटीज आ रही हैं, ये हमारे समाज में सोशली एग्जिस्ट करती हैं, तो इसलिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। जबकि Quantitative Research में less possibility for ambiguities and contradictions in the data. वहाँ पर हमारे पास बिल्कुल जैसे एक आइडल सोसाइटी जैसी चीज़ें कि हाँ यहाँ पर ये रिजल्ट पॉजिटिव आए थे, नेक्स्ट रिसर्चर ने भी पाया तो उसके भी रिजल्ट पॉजिटिव रहे, ऐसी चीज़ें आती हैं। और अगर आप कॉन्ट्राडिक्शन कहीं पर पाया भी जाता है तो ये हिदायत दी जाती है कि आप पुनः उन रिजल्ट्स को टेस्ट करें, दोबारा से अपना रिसर्च बनाएं, जिससे कि क्वाइट सिमिलर रिजल्ट्स को आप एक बार चेक कर सके कि हाँ जो पहले रिसर्च की गई थी वो गलत नहीं थी। तो इसलिए यहाँ पर हम कह सकते हैं कि less possibility of contradiction and ambiguities रहती है। आपके जो भी डाउट्स हैं आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। ये हमारा लाइव सेशन है तो आप उसमें भी हमसे पूछ सकते हैं जो भी आपके डाउट है। नेक्स्ट वीडियो के आने तक आप यहाँ पर दिया गया स्टैट्स का वीडियो भी देख सकते हैं। एंड उसके अलावा यहाँ पर हमने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन से रिलेटेड वीडियोस दिए हैं, उनको आप देख सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया then like this video, share with your friends, and अगर आप इस चैनल पे नए हैं then subscribe our channel. Thank you and have a nice day.